आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो इस प्रश्न हमसे पूछा है, एक व्यक्ति है जिसने तीन हज़ार छः सौ चालीस रुपये बीस प्रतिशत वार्षिक दर पर चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार लिए हैं तो ऋण को तीन वर्ष में चुका रहा है वो व्यक्ति समान वार्षिक किस्त में तो उसे कितनी चुकानी पड़ेगी? किस्त का मान पूछा उसे कितना चुकाना पड़ेगा? तो अगर हमारे पास किस्त समान होती है तो हमारे पास एक सूत्र है सूत्र है कि मिश्रधन बराबर क्या होता है? किस्त, जो समान किस्त है वो बट्टा एक प्लस आर की घात दो आ सॉरी एक प्लस आर बट्टा सौ की घात एक, ये पहले वर्ष के लिए, ठीक है? और दूसरा वर्ष उसके लिए क्या हो जाएगा? किस्त बट्टा एक प्लस आर बट्टा सौ इसकी घात दो। तो जैसे जैसे वर्ष हम आगे बढ़ते जाएँगे घातें बढ़ती जाएगी। तो हमसे तीन वर्ष के लिए पूछा है तो हमें एक और डालना पड़ेगा किस्त बट्टा एक प्लस आर बट्टा सौ की घात तीन, ठीक है? ये हो गया। अब हम मान लेते हैं कि जो हमें किस्त निकालनी है, माना किस्त होगी एक्स, तो मिश्रधन तो हमें दे रखा तीन हजार छह सौ चालीस, ठीक है, और किस्त हमारी एक्स है। वार्षिक दर कितनी थी? बीस प्रतिशत, तो हो जाएगा एक प्लस बीस बट्टा सौ इसकी घात एक प्लस ऐसे यहाँ पे एक्स वापिस, ये भी एक प्लस बीस बट्टा सौ इसकी घात दो आ जाएगी, प्लस ऐसे ही वापिस ये एक्स बट्टा एक प्लस बीस बट्टा सौ इसकी घात तीन, ठीक है। अब इसको अपन हल करते हैं तो ये तीन हज़ार छः सौ चालीस तो मेरा ऐसा ही रहेगा, बीस बट्टा सौ मेरा एक बट्टा पाँच हो जाएगा। उसके बाद मैं एलसीएम लूँगा तो ये आ जाएगा मेरे पास एक्स बट्टा ये एक बट्टा पाँच, तो ये छः बट्टा पाँच आ जाएगा, प्लस ऐसे ही ये एक्स बट्टा छत्तीस बट्टा पच्चीस आ जाएगा ये, क्योंकि घात दो है ना, और ऐसे ही एक्स बट्टा दो सौ सोलह बट्टा एक सौ पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। तो इसको अपन जब उल्टा करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा पाँच एक्स बट्टा छः प्लस पच्चीस एक्स बट्टा छत्तीस प्लस एक सौ पच्चीस एक्स बट्टा दो सौ सोलह। अब मैं क्या करता हूँ, लस ले लेता हूँ, यहाँ पे एलसीएम ले लेता हूँ, तो दो सौ सोलह का एलसीएम लूँगा मैं, तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास एक सौ अस्सी एक्स प्लस एक सौ पचास एक्स प्लस एक सौ पच्चीस एक्स, ठीक है। तो उसके बाद मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा ये एक सौ एक सौ अस्सी, एक सौ पचास हो जाएंगे, तीन सौ तीस, तीन सौ तीस और ये हो जाएगा चार सौ पचपन। तो चार सौ पचपन एक्स मेरे पास आ जाएगा यहाँ से सात आठ छः दो चार। तो एक्स आ जाएगा मेरे पास यहाँ से सात आठ छः दो चार जीरो बट्टा चार सौ पचपन। तो इधर से मेरे पास एक्स का मान आ जाएगा एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये। तो हमारे पास जो किश्त है उसका मान आ गया एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस। तो हमसे ये तो पूछा था कि जो किश्त का मान है जो वो तीन वर्ष में चुकाएगा समान किश्त का मान, वो हमसे पूछा था, तो वो हमारा आ गया एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये। तो अगर हम अपने विकल्प देखें तो हमारा विकल्प ए सही है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।